जय श्री राम। दोस्तों, यूट्यूब पे आप वीडियोस देख देख के अब थक चुके हैं। क्यों? क्योंकि आपको लगता है जब ये सारे लोग पैसे कमा रहे हैं तो अब मुझको भी पैसे कमाना चाहिए, मुझको भी वीडियोस बनाना चाहिए, मुझको भी अपना एक यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए। लेकिन मुझको समझ ही में नहीं आ रहा है कि मैं कौन सा चैनल खोलूं। तो आपने एकदम सही वीडियो पे क्लिक कर दिए। आज की इस वीडियो मैंने सारी चीज़ें लिख के रखा हूं, one by one, step by step आपको हर चीज़ अच्छे से बताऊंगा। आपको शौक है, चाहे शौक नहीं है, चाहे समझ ही में नहीं आ रहा है कैसा चैनल बनाऊं, आपको लगता है मैं किसी काबिल नहीं हूं, तो पूरी डिटेल्ड वीडियो है, अच्छे से समझिएगा, मजा आने वाला है। सबसे पहले कि आपको ना यूट्यूब चैनल क्रिएट करना है तो जिस चीज़ का शौक है आप उस चीज़ का चैनल क्रिएट कीजिए और उस पर काम करने लगिए। यहाँ पे दो बातें होती हैं। पहली बात ये कि हमको शौक तो है, मान के चलिए हमको शौक है बाहर घूमने का, है ना, व्लॉग बनाने का, लेकिन क्या करें, हमारे पास पैसे नहीं है, तो यहाँ पे आप फंस जाते हैं। दूसरा केस है कि आप बना ही नहीं सकते वीडियो क्योंकि आपको शौक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा कि कई बार ना देखिए, हम जिसको पसंद करते हैं ना वो चीज़ हम नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने शौक को नीचे दबा के रखना पड़ेगा। दूसरे चैनल के साथ शुरुआत कीजिए, वो आइडिया मैं आपको आगे दूंगा। दूसरा चैनल कुछ और दूसरा चैनल बनाइए, उससे कुछ पैसे कमाइए, उसके बाद आप यहाँ पे अपना शौक पूरा कीजिएगा। देखिए दोस्त, हर धोनी भी चाहता तो रेलवे की नौकरी कर सकता था, लेकिन उसने क्रिकेट को चूज किया। कैसे? रिस्क उठा के। वैसे ही अमिताभ बच्चन जी को भी रेडियो की रेडियो जॉकी की जॉब से भगाया गया था, लेकिन वो हीरो बन गए। तो शुरुआत में आपको रिस्क, थोड़ा सा रिस्क, मतलब रिस्क नहीं, जो चीज़ आपको पसंद नहीं है ना वो चीज़ भी करना पड़ता है कई बार। हालांकि ये एग्जाम्पल उतना परफेक्ट नहीं बैठ रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक ऐसे ही एग्जाम्पल दिया ताकि आप समझ पाएं। दूसरी बात, मैं अपने एग्जाम्पल देता हूं ना, मुझको ही शौक है बहुत सारे वीडियोस बनाने का, मतलब बाहर घूमने का और व्लॉग्स के थ्रू लोगों के चेहरे पर स्माइल लाने का, लेकिन मेरे पास ही पैसे की कमी है अभी, उसलिए मैंने ये चैनल ओपन किया कि ये चैनल से मैं कुछ पैसे कमाऊंगा, उसके बाद धीरे धीरे व्लॉग्स भी स्टार्ट किया जाएगा। तो ये चीज़ मैं आपको एकदम लाइव प्रूफ के साथ बता दिया। दूसरी बात, कई लोगों को लगता है कि मैं सब कुछ कर लूंगा यार, ये भी वीडियो बना सकता हूं, वो भी वीडियोस बना सकता हूं, ऐसा भी काम कर सकता हूं, वैसा भी काम कर सकता हूं, मैं सब कर सकता हूं, मैं ऑलराउंडर हूं। और ये ऑलराउंडर ही लोग कभी भी कुछ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जिसको सब आता है ना उसको कुछ नहीं आता है। आप कोई भी एक चैनल स्टार्ट कीजिए और उसके साथ लग के आप काम करना शुरू कर दीजिए, आपका चैनल पक्का ग्रो हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि मैं सब कुछ कर सकता हूं, तो ये गारंटी है इस बात की कि आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आपको मैं आइडियाज दूंगा आगे चैनल के, बने रहिए आप वीडियो में। और देखिए यूट्यूब पे आज का गेम क्या हो गया है ना, यूट्यूब पे दो तरह से काम होता है। पहला, लोग मेहनत बहुत ज्यादा करते हैं, दूसरा, लोग स्मार्ट वर्क करते हैं। मेहनत और स्मार्ट वर्क कैसे, मैं बताता हूं। देखिए, अगर आप मतलब ए, ए, एक वॉइस ओवर चैनल्स भी होते हैं, एक फेस कैम चैनल, जैसे ये आप देख रहे हैं ये फेस कैम चैनल, कई चैनल आप देखते हैं उसमें केवल आपको वॉइस सुनाई देती है ना, पीछे से या तो कुछ और क्लिप चलती रहती है दूसरी, या फिर कुछ इमेजेस चलती रहती हैं, तो वो वॉइस ओवर चैनल्स हैं। ऐसे फेस कैम वीडियोस बनाने में ईजी है, वॉइस ओवर बनाने वाले वीडियोस में थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? क्योंकि मुश्किल नहीं है, उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, मुश्किल कुछ नहीं, टाइम ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे आपको ये भी समझना होगा कि मुझको कैसा वर्क करना है, वॉइस ओवर कर लूँ या फिर फेस कैम कर लूँ। अब दोनों के अपने अपने फ़ायदे अपने अपने नुकसान भी हैं, ये चीज़ आपको देखना पड़ेगा। एज अ बिगिनर जब आप शुरू करते हैं तो फेस कैम अगर आप बनाएंगे तो फेस कैम में मुझको लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर पाएंगे, वॉइस मतलब ज़्यादा फास्टली वीडियोस अपलोड कर पाएंगे, डेली काम कर पाएंगे। लेकिन वॉइस ओवर में कई बार मुश्किल हो जाता है कि हम डेली काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्योंकि डेली एडिट भी करना है यार वीडियोस, टाइम लगता है। फेस कैम क्या ये वीडियो है, जैसे ऐसे ऐसा चैनल आते हैं हम लोग पाँच मिनट कैमरा चालू करके भाषण देके चले जाते हैं, फटाफट दस मिनट में एडिट और फिर अपलोड। लेकिन वॉइस ओवर में आपको इमेज लगाना है, पिक्चर ढूंढनी है या फिर वीडियो ढूंढनी है। एक ही वीडियो में अगर पाँच मिनट की वीडियो बना रहे तो दस पंद्रह बीस वीडियोस ढूंढो, क्लिप ढूंढो, उसके बाद उसको लगाओ कहीं आगे पीछे बराबर वॉइस के साथ मैच करके, तो वो चीज़ भी आपको देखनी पड़ती है। अब देखिए वॉइस ओवर चैनल में फ़ायदे क्या हैं। फ़ायदे वॉइस ओवर में ये है कि आप क्या है, बढ़िया बनियान पे बैठो वीडियो रिकॉर्ड कर दो, अंडरवियर में बैठो वीडियो रिकॉर्ड कर दो, कौन देख रहा है, क्योंकि लोगों को तो वॉइस सुनना है ना। ये पहला फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा ये है कि जैसे आपको अपना चेहरा दिखाना ही नहीं है लोगों को, कई घर की लेडीज़ रहती हैं, कोई जेंट्स भी रहते हैं जो अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते हैं लोगों को, तो वॉइस ओवर आप अपना वॉइस ओवर करके कर सकते हैं। ऐसे और भी कई फ़ायदे हैं, ड्रॉबैक भी हैं। ड्रॉबैक ये है कि भाई मतलब नुकसान ये है कि भाई लोग आपसे जुड़ नहीं पाते, आपका चेहरा आवाज़ पहचानते तो हैं, लेकिन अगर आप शुरू से ही चेहरा दिखाओगे लोगों को तो एक ट्रस्ट बिल्ड होता है। ये थोड़ा सा डाउन डाउन साइड है। जैसे फेस कैम का फ़ायदा यही है कि लोग आपके साथ जुड़ते हैं, लोग आपका चेहरा देखते हैं, थोड़ी सी वीडियो में एंगेजमेंट ज़्यादा अच्छी बनती है, विश्वास बढ़ता है। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि फटाफट काम होता है। हमको चाहिए आज 2022 में कि फटाफट ग्रो कर जाएं यूट्यूब पे, तो फटाफट ग्रो करने के लिए ज़्यादा काम करना पड़ेगा। ज़्यादा काम करने के लिए आपको समझ में अब आएगा कि आप वॉइस ओवर चैनल पे काम करना चाहते हैं या फिर फेस कैम चैनल पे काम करना चाहते हैं, ये चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आज 2022 में मैक्सिमम क्रिएटर्स मैं देख रहा हूं कि फेस कैम पे ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं, तो आप भी फेस कैम कीजिए। अब क्या यार, पर्दा प्रथा गई, चाहे लेडीज हो चाहे जेंट्स हो, लेडीज को कई बार दिक्कत रहती, पर्दा बाहर आइए आप इससे और वीडियोस बनाइए, लोग आपको देखना चाहते हैं। छिपाइए मत अपने आप को कि आप बेकार दिखती हैं या फिर बेकार दिखते हैं। कई सारे क्रिएटर्स, अभी एग्जाम्पल मैं आपको दिखाने वाला हूं वीडियो में, ऐसी ऐसी वीडियोस बना रहे हैं लड़के कि क्या बताऊं, और लोग पसंद भी कर रहे हैं उनको। देख लीजिए, चलिए आप देख ही लीजिए, ये भाई जी ट्रक चलाते हैं, 179 के सब्सक्राइबर्स हो गए हैं इनके चैनल पे और हर वीडियो पे लाखों में व्यूज आ रहे हैं। ट्रक चलाने वाला बंदा आप सोचो ट्रक चलाने वाला बंदा वीडियोस बना रहा है और लोग पसंद कर रहे हैं, इनके फैंस बन रहे हैं, मिलने आ रहे हैं भाई इनसे। बच्चा, मैंने देखा कल ही 8-10 साल का बच्चा इनसे मिलने आया है ना, और बच्चे के साथ उनके फादर भी मिलने आए, मतलब फादर ही लेके आए थे बच्चे को। आप बताइए ट्रक चलाने वाले ड्राइवर को। दूसरा चैनल मैं दिखा देता हूं, ये ईंटा बनाने वाला लड़का आज यूट्यूब पे कमाल मचाया है, 492 के सब्सक्राइबर्स हुए हैं। ईंटा, ये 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 वीडियो थी जिसमें मिलने आया था, मैंने ओपन करके रखा था ये। और देखिए ईंटा बनाने वाले लड़के ने घर वर बनवा लिया है यूट्यूब से पैसे कमा के, डेली काम कर रहा है, मस्त इसकी जिंदगी अब हो गई है, आप सोच सकते हैं। दूसरा, ये सब्जी बेचने वाला लड़का 19.6 के सब्सक्राइबर्स हो गए, सब्जी बेच बेच के आप देखिए डेली काम कर रहा है, डेली डेली ठेले पे जाता है भाई, ठेला लेके जाता है, चिल्लाता है
आलू ले लो, प्याज ले लो।
ऐसी सब्जी बेचता है और वीडियोस क्रिएट करता है। और व्यूज़ भी आप देखते जाइए, अरे उन्नीस हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं, उस हिसाब से आप व्यूज़ देखिए बाईस हज़ार, उन्नीस हज़ार, अठारह हज़ार, तेईस हज़ार, तेईस हज़ार, है ना, डेली काम कर रहा है। और ये अब कर दिया काम इसने भी, अपना चैनल इसने भी ग्रो कर दिया। अगला चैनल आप देखिए ये है विजरिया व्लॉग्स, ये तो बाप है इन सब का यार, बाप है, वाकई में बाप है। आप देखो वन डे अगो 409 के बहुत खतरनाक व्यूज ले रहा है, थ्री डेज अगो 591 के, 374 के। मैं तो हैरान हूं कि लोग कैसे देख रहे हैं इसको कंटिन्यू इतना ज्यादा। और क्या बनाता है वीडियो आप देखिए, बिल्कुल गांव में है ये लोग, लव मैरिज किए हुए हैं, चूल्हा पे खाना बनाते हैं, ये देखिए थंबनेल में भी, और मतलब कुछ बोलना ही असंभव टाइप का है। आप देख रहे हैं थ्री वीक्स अगो 539 के, बाबा 851 के, 501, 706, ओहो, थ्री वीक्स अगो 807 के। आप बताइए जब ऐसे ऐसे लोग काम कर सकते हैं यूट्यूब पे तो आप कैसे नहीं कर सकते हो? इनको आइडिया था क्या? नहीं होगा। एक दो वीडियोस बनाए होंगे, उसके बाद धीरे धीरे इनको थोड़ा सा मजा भी आया होगा, या फिर अपने आप को सोचोगे चलो यार करके तो देखते हैं। अच्छा ये सारे चैनल्स फेस कैम हैं, इन्होंने सोचे चलो करके तो देखते हैं, करते गए करते गए, लोगों ने पसंद कर लिया और आज देखो किस्मत बन गई, आराम से लाख रुपए कमा रहे हैं। खैर विजयरिया व्लॉग्स तो उससे कहीं ज्यादा कमा रहा होगा, डेली काम कर रहे हैं ये लोग। और यूट्यूब पे कई क्रिएटर जो फुल टाइम हैं, जो आए हैं अपना सीरियसली करियर बनाने के लिए, वो ज्यादा मतलब पर डे काम नहीं कर पाते हैं। लेकिन ये लोग मतलब इसमें से कई लोग तो मैं कई क्या क्या आपको दिखाऊं यार, कितने सारे क्रिएटर जो स्कूल तक नहीं गए लेकिन फिर भी आज यूट्यूब से इतना ज्यादा कमा रहे हैं कि एक आईटी इंजीनियर, इंजीनियरिंग किया हुआ बंदा, आईटी में बैठा बंदा बताओ, उससे मतलब उतना पैसा नहीं कमा रहा उतना ये लोग कमा के रख दे रहे हैं एक महीने में। <laughs> स्पॉन्सरशिप, एक एक स्पॉन्सरशिप का प्राइस उनके एक महीने की सैलरी के बराबर है। सैलरी भी उनकी कम पड़ जाएगी, उससे एक स्पॉन्सरशिप करके ना पैसा ही बच जाएगा इनका। और एडसेंस की कमाई अलग है, और भी कई सारे तरीके हैं यहाँ पे यूट्यूब पे पैसे कमाने के लिए। अब बताइए, अगर आपको अभी भी लगता है कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसा चैनल बनाना चाहिए और आप यूट्यूब पे काम नहीं कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं कमी किसके अंदर है आप खुद ही समझ सकते हैं, मैं नहीं बोलूँगा। क्यों मैं अपने ऊपर मतलब <laughs> बोझ लूँ या फिर दर्द लूँ, आप बोलेंगे मुझको गाली देंगे नहीं कुछ भी बोलते जा रहा है। नहीं दोस्त, करो काम। अच्छा, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको वीडियोस कैसे बनानी, कैसे वीडियोस मैं अपलोड करूंगा, कैसे काम करूंगा, कैसे चैनल ग्रो करूंगा, तो सारी बातें मैंने अपनी वीडियोस में बताया हूं। इस चैनल के डिस्क्रिप्शन, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट की लिंक है। इस चैनल की जितनी भी वीडियोस हैं आप पूरी एक एक बार सिर्फ देख लीजिए, उसके बाद गारंटी है यार, विश्वास कीजिए मेरा, 2017 से यूट्यूब पे हूं, जैसी बात मैं अपनी वीडियोस में कर रहा हूं ना, पूरे यूट्यूब पे ऐसी बात कोई नहीं कर रहा है। आपको केवल लोग भटका रहे हैं, बिलीव मानिए इस बात का। अगर मैं क्या बोलूं, सबको यही बोलता है, मैं बोलता हूं कि मेरा प्रोडक्ट अच्छा है, वो बोलता है उसका प्रोडक्ट अच्छा है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि कौन सच बोल रहा है ना। तो मैंने अपनी वीडियोस में बताया हूं कि आप अपने चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं, कैसे सब कुछ अपना काम करके आगे बढ़ सकते हैं। मेरी वीडियोस अगर एक एक बार आप देख लेंगे ना, किसी की वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, आप देख के सीखिए सारी चीज़ें और काम कीजिए दोस्त। ये लोग कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? अगर नहीं कर रहे हो तो कमी आपके अंदर है और आप खुद को सेफ जोन में रख के दूसरों को बोल के, मतलब खुद को ना आप मासूम साबित करना चाह रहे हो कि नहीं यार मैं तो मासूम हूँ, मेरे को, मेरे को, मैं नहीं कर सकता हूँ और इन लोगों के पास ये है, मेरे पास ये कमी है। कमी इनके पास भी थी। <laughs> I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक पर क्लिक करके देखिए सारी वीडियोस। बनिए यूट्यूबर यार, कब तक व्यूअर बनोगे? काम करो यूट्यूब पे, ज़रूर ग्रो करोगे। Thank you video देखने के लिए। Shree Sita Ram. और हाँ दोस्त, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मुझको कौन सा यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए, किस पे काम करना चाहिए, तो मैं आपको एक बात बोलना चाहूँगा, बस आप शुरू कर दो। कोई भी एक चैनल बना के शुरू कर दो। क्योंकि जब मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट किया था, मैं किसी और चैनल से स्टार्ट किया था, आज मैं किसी और चैनल पे काम कर रहा हूँ और आगे भी किसी और चैनल पे काम करूँगा। क्योंकि कई बार ना हम यहाँ से बैठ के अपना फ्यूचर नहीं देख सकते। आप काम स्टार्ट करो, जब आप चलोगे ना रास्ते पे, आपको समझ में आएगा कि यार ऐसी वीडियोस बनाने में मुझको मज़ा नहीं आ रहा, मैं ऐसी वीडियोस बना सकता हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ, हाँ यार नहीं इसमें मज़ा नहीं आ रहा, ये करूँगा, इसको आगे लेके चल सकता हूँ। आइडियाज़ आपके दिमाग में आने लगेंगे। लेकिन अगर आप आज से ही सोचोगे कि बिल्कुल समझ ही में नहीं आ रहा कैसा चैनल बनाऊं, किस पे काम करूं, तो सोचते ही रह जाओगे। बस आप चैनल क्रिएट करो और काम करना शुरू बस कर दो, शुरू कर दो। कई लोगों के साथ ये होगा कि उसी चैनल के साथ आगे बढ़ जाएंगे और कईयों के साथ ये होगा कि उनको आइडिया आएगा कि नहीं ये चैनल मेरे लायक नहीं है या मैं इसके लायक नहीं हूं, मैं ये काम कर सकता हूं। तो ये कब होगा? जब आप स्टार्ट करोगे। तो सिर्फ स्टार्ट कर दीजिए आप, चीज़ें ना आगे आपको देखने लगेंगी। मंजिल ना घर पे बैठे बैठे नहीं दिखती है, घर से बाहर निकलना पड़ता है, तो वीडियोस बनाना पड़ता है, तब समझ में आता है कि मैं आगे कैसी वीडियोस बना सकता हूँ। समझ गए? कंप्लीट।